नमस्कार जी, मेरा नाम अनीता गई, मैं लुद्याना तो ब्लॉंग कर दी हां, मैं लुद्याना वीच पच्ची साला तो अपना ब्यूटी पालर और जर्नल स्टोर चला रही हां, सन 2001 वीच मैं नो गायनी प्रॉब्लम होई, मैं डॉक्टर नो दिखाया, ता पता लगा के य जिसता हल उप्रेशन दस्या, पर मैं उप्रेशन करवाना नहीं चांदी सी, क्यों मैं मैं मैसूस करदी सी, कि अप्रेशन करवान तो बात मैं नो तिन चार मिने दी रेस्ट करनी पहेगी, जिसता असर मेरे बिजनस पहेगा है, मैं सोच दी कि कि कोई द्वाईल है कि मैं होमेपेथिक मेडिसन लई दो साल लगपग होमेपेथिक ट्रीटमेंट करन तों बाद मेरी एर सोली कटन दी बजाये उल्टा वद गई सन 2003 फर्वरी विच मैंनू अप्रेशन करवाना ही पया अप्रेशन करवान तों बाद मैं सोई दी चलो तीन चार महिने दी रेस्ट तों बाद मैं अपने कामनू रेगुलर कर पावागी काम करना शुरू हो गई करदे करदे कोई प्रॉबलम नहीं हुन दी सी सारा दिन दुकान मेंच खड़ी होना कदी कोई मुश्कल नहीं आई सन 2005 विच मैंनू अपनी लत्ता दे विच वीकनेस में सूस होनी शुरू होई यह वीकनेस दिनों दिन वर्दी गई और यह वीकनेस गोड़्या में चानी शुरू हो गई ता मैं इस गल्दी डिसकेशन अपनी एक फ्रेंड जो आयरवेदिक डॉक्टर स्यूसनल डिसकेश कीती ता उसने किया कि अकसर अप्रेशन तो बाद एक प्रॉबलम आज अंदी है ता मैं अपनी वीकनेस नू हटांदे होई एलोबेथिक मेडिसंस ताकत दिन द्वाईया लैनिया शुरू कितिया एक वीकनेस मेरी गोड़्या में चानी शुरू हो गई जिसनाल में नू गोड़्यां चानी दरदरें लग भया ता मैं सोचया कि चलो शेयर करनी शुरू कर देनिया ताके मैं इस प्रॉबलम तो ठीक हो सका ता मैं शेयर शुरू किती एक दिन मैं शेयर करके वापस आ रही सी कारतों अद्दा किलोमीटर दूर मेरी खबील अपने में नू चलन तो जवाब दे देता ता मैं बहुत परिशान कदम पटेया नहीं चाहिया सी लगती मूवमेंट बिलकुल बंद हो गई सी ना मेरे कोल मोबाईल्स ना रिक्षा कि मैं कारपोन सका किसे नू फोन कर सका मैं परिशान स्वेरे छे साड़े छे वाइदा टाइम सी ता मैं खड़ी सड़कते सुन सान एकदम कली खड़ी सोच रही सी के मैं एद्दा किलोमेटर दा रस्ता किस तरह कवर करांगी किस तरह मैं अपने कार पुंचांगी काफी दे भी परशानी तों बात किसे अन्नाउन परसंदा सहारा लेके मैं किसे तरह अद्दा किलोमेटर दा रस्ता कवर करके कार पुंची कार आके मैं बेढ़ते गिर गई मैंनो कोई होश नहीं सी कारवाल्या ने डॉक्टर नो बुलाया ते उसने इंजेक्शन द्वाईयां वगारा दितिया मैंनो तिन चार कंटे बाद होश आया उस ताइम मेरी बेटी डॉक्टर भी ए मेस्दी ट्रेनिंग कर रही सी ता उसने मैंनो अपना आयरवेदिक ट्रीटमेंट दिता पर मैंनो कोई फरक नहीं पया प्रावलम बदी गई गोड्या में इस बर्द बदी गया और मैंनो नाल बीपी दी प्रावलम भी शुरू हो गई डॉक्टर नो दिखाया ता उसने बीपी दी गोली लगा दिती बीपी दी प्रावलम एन्नी जल्दी वदी के पता ही नहीं लगदा सी के बीपी किस टेम वज जन्द है दिखान ते गोली एक होर लग गई दिन दियां दो गोलियां एक स्वेरे एक शाम नो लें तों बाद भी मेरी बीपी दी प्रावलम सोल्द नहीं होई मैं हर टाइम प्रेशान रंदी बच्चे जोग ते चले जन्द सी और केई वार उनानू कारवा पसाना पेंदा के पता नहीं की हार कार होएगा कारविच बमारी दम होल बनिया रंदा बहुत ज़्यादा परेशान किद्रे आज आ नहीं सकदी सी रिक्षा आटो ते चड़ना बहुत मुश्किल सी जे किद्रे जरूरी जाना मी पेंदा ता बेटा बाइक लेके आंदा बाइक ते चड़ना मी बहुत ओखा सी और कोई उच्ची जगा देखदा ता ओना सहारा लेके मैं बाइक ते बैठ पन दी लुद्याना दे नाम मी ओर्थो डॉक्टर्स नू दिखाया ता उना ने MRI सुझेस्ट कित्ती MRI दी रिपोर्ट वीच आया के तो अड़ी जीर दी हड़ी दा मन का फुरिया होया है गोड्यान दी प्रॉब्लम दस्थन ते उना ने किया के प्रॉब्लम एननी जादा है के तो आनू नी रिप्लेस्मेंट दा अपरेशन करवाना पाएगा असी बहुत जादा परेशान डॉक्टर कैन लगा चलो तुसी थोड़े दिन होस्पिटल एड्मिट हो जाओ पंदरा भी दिन होस्पिटल एड्मिट हों ते उसने खिच फीजो थेपीज, इंजेक्शन, दवाईयां वगेरा दितियां ता कह रहा के थोड़े दिना बाद मेरे शिरीर दा फिर ओई हाल हो गया बहुत जाड़ा परेशान दुकान दा काम करना बंद कार चुकी सी और कार दा काम करना में बहुत मुश्किल लगदा सी अगर कंटा दो कंटे मैं सोई वी कुकिंग दा काम कार लेंदी ता तिन चार कंटे लई मैंनो बढ़ते लेट ना बेंदा और मेंनों कोई होश ना रंदी मैं पानी पीन तो मैं डिपेंड हो गई सी मैं उठके उसी तेंग मैं अपना काम नहीं कर सक दी सी बहुत ज़ादा परिशान कारविच बैठी सोचन तो मजबूर हो गई के मेरी जिंदगी बिलकुल बेकार हो चुकी है मैं बहुत ज़ादा डिपेंड हो गई हैं मेरा जीना बहुत मुश्किल हो गया है ता डॉक्टर्ज नो दिखाना उना ने नी रिप्लेस्मेंट पा ही दसना मेरो बेटे ने कार आना तेल गरम करना ते मेरी यां लत्ता भी मालश करनी ता मैं थोड़ा जया हील पाना इतनी ज़्यादा परशानी तो बाद बच्चिया ने डॉक्टर्ज ला किती और कारविस ला करके मन बनाया के अप्रेशन करा ही लेने हां पर मेरी बेटी जो के डॉक्टर सी ओ अप्रेशन करवान बे ठाकविच नहीं सी ओ चंदी सी के कुछ एहोजया मिले के अप्रेशन तो बच्चिया जा सके ओ हारक ना डिसकस कर दी एक दिन उस ते किसी कुलीक ने उसनों फार एवर प्रोडेक्स ते बारे दस्या ते उसनों आस होई के अगर एप्रोडेक्स मैं अपनी मम्मा ने दोना ता उना दा अप्रेशन बचाया जा सकता है और उसने कह रहा के मेरे नाल गाल किती ता मैं कहा के ए जीजा कुछ नहीं हुं दियां ए खराब करन गियां रहन दे तुए कोई गाल ना सुन पर उनने मेरे ना करन दे बावजूद भी मन प्रीश सिंग जी नो नरमिंदर अगरवाल सार जी नो कार भुलाया ता उना ने मेरी दशा देखी ता मैंनो प्रोड़क्स दसे पर मैं उना नो बहुत ज़्यादा नेग्टिविटी दिखाई मैं केहा ए सब कम मैं कर चुकी हैं एना दा कोई फैदा नहीं हुंदा पर उना ने बस्या के फार एवर दी हिस्ति विट एक भी हो जया नहीं जिसने प्रोड़क्ट नो यूज किता हुए ता उसनों फरक ना प्या हुए हर एक दी इमड़ी एकार्डिंग फरक पैना ही पैना है किसे नू जल्दी ते किसे नू देर ना ओना दा इनना ज़्यादा कॉन्फिडेंस देख के मैं भी प्रोड़क्ट नो लें दी हां करती ओना ने मैंनो प्रोड़क्ट दिते फारवर फ्रीडंग, गार्लिक टाइम, नेचुर निन, आर्क्टिक सी, एममेशन और हीट लोशन और ओना ने इसनों लें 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 ही दस्या ओना दे कैंदम तबक मैं प्रोड़क्ट नो लें शुरू किता सत दिना दे विच मेरी बोड़ी ही प्रोड़क्ट लें तो बात ऐसी जान आई कि अठने दिन मैं दुकान पे जाके अपने कंदम नमे सिरतों करना शुरू किता पर मैं इस गल तो हैरान सी के जिस प्रॉब्लम दा हल दस साला तो वड़े वड़े नामी डॉक्टर्स, फीजियो थ्रैपीज, अनेक तरांदियां, पैतियां, लें तो बात नहीं मिलिया और फॉर अवर दे प्रोडेक्स ने सब दिन दे विच कर दिखावा अज मेरी कोई होर अलोपेथिक मेडिसन नहीं चल दी और बीपीदी मेडिसन में बिलकुल बंद हो चुकी है आज में किसे ते डिपेंड नहीं है, आज मेंनो किद्रे आना जाना कोई सोचना नहीं बेंदा, मेंनो कारदा काम करंच कोई मुश्किल नहीं आंदी आज में मानना कह सकती है के फारेवर दे प्रोडेक्स से मेंनो नमी जिंदगी दिती है फारेवर जे प्रोड़क्स ने मैंनू भी साल पुरानी मेरी लाइफ वापस दिती है और मैं अज अपने काम करन नू नहें सिरतों तियार होई हैं अज मैं थैंक्स कर दी हां मन प्रीज सिंग जीदा जीना ने मैंनू प्रोड़क्स रिक्मेंड किते अज मैं थैंक्स कर दी हां तरमिंदर अगरवा सर जीदा जीना ने मैंनू प्रोड़क्स दी ब्रीक की बारे समझाया आज मैं थेंक्स कर दी हां, अमर जी सिंग उभी जीदा, जीना ने ए प्रोडेक्स, जीना ने ए प्रोडेक्स नो इंडिया वी चलियांदा, आज मैं स्पेशल थेंक्स कर दी हां, रेक्स मोन जीदा, आज मैं स्पेशल स्पेशल थेंक्स कर दी हां, रेक्स मोन जीदा, जीना ने ए वंडर्फूल प्रोडेक्स नो बनाया, ते साथे वरगे लखा लोका दिया, जिन्दगिया नो समा रहा, थेंक्यू, थेंक्यू, थेंक्यू.